हेलो स्टूडेंट स्वागत है आपका गुलेर स्टूडी पॉइंट क्लास्ट में मैं शिवाम श्रमा स्टूएंट आज की स्वीडियो में क्लास्ट्राइब पॉलिटिकल साइंस यह निरा जाती कि विग्यान के वेरी इंपोर्टेंट क्योशन यह टोपिक जो भी आप कहना सब्सक्राइब कर दीजिया आपको इसी तरीके इंपोर्टेंट की स्टार्ट कर रहे हैं तो जीनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है न वो सब्सक्राइब जरू कर लें क्योंकि आगे भी आपके लिए काफी इंपोर्टन टॉपिक आने वाले हैं ठीक है अभी इसमें मिक्स अप कोशन है ये ठीक है इन सब कुशनों को आप देखेंगे और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स लोगों को सबको तो यहां देखेंगे जो है सब्सक्राइब कर देखेंगे इसके बारे मैं आपने लिखना है इंपोर्टन कोशन है ऑप्रेशन इंफाइन रिच का आदेश किस ने दिया था इसके इसके ऊपर हम बात करेंगे ठीक है संग कि सुरक्षा परिशाद में कितने स्थाई सदस हैं यह आपको बताना है राजए पुनर गठन आयव करके इसको अभी आपके काफी इनफ टाइम है तो आप इसको अडाम से कर सकते हैं साज आज आयोग के अध्यक्ष कौन थे परमाणू प्रसार संदी पर किस वर्ष हस्ताक्षर किये गए थे मंदा डाय आयोग कि अध्यक्ष कोन थे इसके बारे में आप देखें गुट नीर प्रेट्ष अता से आपक्या विपराए ए शोग्ठ रेपी क्या हो थी इसको आप देखेंगे पूरेशिया के आजछीत की भूमी का क्या है आप आरंपरिक शुरक्षा में मानाफ्था की शुरक्षा बदलते खत्रों की प्रकरती का वर्णन कीजिए ठीक है इसको आप देखेंगे राज पुनरकाथन आयो कब और क्यों बनाया गया है इसके बारे में बात करेंगे दूसरी पंचवर्शी होजना पहले पंचवर्शी होजना से किस पर किन आर्थों में अलग थी इस बारे में ब देख लें पर इकोष्ण आपको पढ़ने ही पढ़ेंगे कई बच्चे कहेंगे सर यह रिडियूस लेबस से हैं कुछ कुछ आपने कर दिए तो यह आप मैं आपको बता दूं हर क्योश्ण एक दूसरे चैप्टर से लिंक अप है ठीक है तो हर एक कुश्ण अगर आप एक चैप्टर में उससे लेटेड कोई न कोई चीज आपको मिलेगी तो इन क्योश्णों का जरूर पढ़ना ताकि पेपर में आपको किसी तरीकी कोई परिशानी ना आए जना अंदोलन के महत वपर प्रकाश जा लिए आगे देखें चुनावी गडबंदनों की प्रसंगता का वढ़नन भारती संदर्व में शंक्शेप में कीजिए ठीक है इस बारे में आप देखेंगे शीद-एधि क्या पर नाम हुए इसके बारे में पढ़ेंगे सोवेट संगर्य का विबिटन क्यों हुआ और इसकी परिनिर्थियां क्या थी ठीक है यूरोपिय संग को क्या विकारों के लिए किस प्रकार से संगर्ष किया व्यक्या कीजिए वैश्वी करण में प्रोध्योगी क्या व्योगदान है यानि भूमिका है इसके बारे हम बताने कोशन कॉंग्रेश विवस्ता को पुना इस्तापित किया गया इस कथन की विविशना कीजिए आपको करना पड़ेगा ठीक है इंद्रा गांदी के पास आपातकाल लगाने के अतरिक तो कोई विकल्प नहीं था इस कथन के पक्ष में विपक्ष के अपने तर्क के प्रस्तुत कीजि विश्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई निमन मैंसे किस दल का गठन 1951 में हुआ था पेंटागन क्या है चीन में खुले द्वार की नीती की घोषना किस ने की थी इस बारे में आप बताएंगे भारत में भारत के दूसरे प्रदानमंत्री कौन थे एंडिये का पूरा को आई कौन से देश कर रहे थे इस बारे में आपको बताना है लिखाए लेड़ी फॉर्ष है एक्सिस पावर सेकंड वर्ड़ वर्षीत युद्ध के दोरान भारतिय सव्विस संग के आर्थिक संबंदों का संक्षेव में उलेक कीजिए आशियान क्या है इसके बारे में कितने के इंदर साथी राज्य बनाए गए थे और परदेश थे ठीक है भारत के पहले आम चुनाओ का क्या पढ़नाम रहा दल बदल से क्या भी प्राई है 49 वाला कोशन है कॉंग्रेस पढ़नाईल से आप क्या समझते हैं धर्म ने पेक्षिता से क्या ततपर है क्या विप्राई आप समझेंगे युरोप ये संग के उद्देशयों का उल्लेव कीजिए सिंदु जल संदी क्या है इस पश्ट कीजिए सुरक्षा परिशत के कारव मताइं व्यश्वि करकार गडबंदन सरकार बनी कि 1975 के राष्ट या पातकारण के कारण समझाईए सीत युद्ध से आप क्या समझते हैं सोव्य संग और अमेरीका के बीच मदभेत के कारणों की चर्चा कीजिए शोक्तरेपी क्या थी इसकी परिणामों का उलेक कीजिए वैश्वीकरण के सांस् की स्तिती की वेश्णा कीजिए कॉंग्रेस का एक समाजिक और विचारात्म गडबंदन के रूप में मुल्यांकन कीजिए भारतिय संग में रजवाडों का विलेक इस परकार हुआ इस परश्ट करके आपको बताना है 1975 में के आपातकाल के बाद भारत में एक नई यूग की शुरुआत हुई इस कथन को कथन का जो है मुल्यांकन आप करके बताएंगे देखिए इंग्रिश में भी नीचे लिखा रहा है आप समझ सकते हैं वीडियो को पॉस करके 1960 का जो दशक था कि कॉंग्रेस पार्टी के संदर में सिंडिकेट का क्या आर्थ है सिंडिकेट ने कॉंग्रेस पार्टी में क्या भूमी का निभाई इस बारे में आपको बताना है 1989 के बाद की अब दी में भारती राजनीती के मुख्य मुद्दे क्या रहे हैं इस बारे में आप बताएंगे मंडल आयाओ का गठन क्यों किया अधा था इसकी मुख्य शिवारिशों का उल्ले कीजिए Operation Desert Storm क्या था अंतराश्ट्रिय आणविक उर्जा एजन्सी के दो कारेयों का उल्ले कीजिए अमेरिका और सोविये संग के बीच हुए किनी दो अस्तर नियंतरन संधियों के नाम लिखिए आजादी के पक्षपाद भारत के सामने क्या दो चुनोतियां थी भारती राजनीती की वें स्वत्तंत्र पार्टी की क्या भूमिकाती इसको आपने पढ़ना बहुत ही जादे इंपोर्टेंट कोशन है सभी है भारत की परमानू निती के दो देश्यों को लेक कीजिए चिपको आंदोलन की शुरुवात काब और कहां हुई यह आपको बताना है आनंदपूर साहीब सम्मिलन में पारिद दो प्रस्ताव लिखिए यह आपको बताना है नव अंतराश्ट्री आर्थी क्विवस्ता के शेत्र में अब तक हुई प्रगती का परिक्षन कीजिए श्रिलंका में जाति संगर्ष के परणाम लिखिए मूल वासियों अपने अधिकारों के लिए किस प्रकार से संगर्ष किए इसपरष कीजिए 1947 के भारत विवाजन के परणामों का वर्णन कीजिए सुरक्षा परिश्यत के कारियों का उलेक कीजिए गुट निर्पेक्षता की निती में ज्वाहरलाल नहरू की भूमिका का वर्णन कीजिए 1960 के दशक में कॉंग्रिश पार्टी के संदर में सिंडिकेट का क्या रथ है यह आपका कोशन पहले भी आ चुका है रिपिटेड है ठीक है नर्मदा बचाओ अंदोलन के कारण नो आयम निदानों का वर्णन कीजिए तो गरेंटी के साथ आपको कुछ और पढ़ने की जुरत नहीं आप आसानी से इसमें क्या हो जाएंगे पॉलिटिकल साइंस में आसानी से आप पास हो जाएंगे तो आज की स्यूडियो में इतना ही मिलते है नेक्स स्यूडियो के साथ ठेंक्यू